कैसे हो प्यारे साथियों, नमस्कार। हमारे अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों 27 तारीख को जो है आर एस प्री 2021 का एग्ज़ाम होने वाला है। इस वीडियो में दोस्तों जो इम्पोर्टेंट Topic हैं जिनसे क्वेश्चन आने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है, उनकी कुछ ट्रिक्स मैं आपको बता रहा हूं। दोस्तों यदि आप ट्रिक ट्रिक्स के द्वारा कुछ भी चीज़ पढ़ते हैं तो भूलने की संभावना कम रहती है, खास करके दोस्तों वो चीज़ें जिनके एग्जाम में आने की बहुत ही ज़्यादा संभावना है। तो आइए दोस्तों देखते हैं। दोस्तों आपको एक नाम याद करना है, आब्र प्रा आथी, आब्र प्राथी, ये आपको एक नाम याद करना है। इसके बाद में दोस्तों आपको कुछ नंबर याद करने हैं फ़ोन नंबर की तरह, चौदह अट्ठाईस सड़सठ पिचहत्तर पिचहत्तर, ये नंबर आपको याद करना है। दोस्तों ये जो क्या है, कुछ सभाएं थी, कुछ मूवमेंट थे, जैसे पहला जो है आत्मीय सभा, तो दोस्तों जो 1814 में जो है इसकी स्थापना की गई थी। फिर दोस्तों ब्रह्म मतलब ब्रह्म ब्रह्म समाज, तो दोस्तों इसकी स्थापना 1828 में की गई थी। प्रार्थना समाज, इसकी स्थापना दोस्तों जो है सड़सठ में की गई थी। आर्य समाज, इसकी स्थापना दोस्तों 75 में की गई थी, 1875। और थियोसोफिकल सोसाइटी, इसकी भी स्थापना दोस्तों जो है 75 में की गई थी। तो ये जो है आपको याद कर लेना चाहिए, आब्र प्राथी, और ये नंबर है चौदह अट्ठाईस सड़सठ पिचहत्तर पिचहत्तर। ज़्यादा डिफिकल्ट नंबर नहीं है। पहले फोर्टीन, फोर्टीन का डबल अट्ठाईस और फिर सड़सठ, फिर पिचहत्तर जो है सेवेंटी फाइव दो बार है। ठीक है फ्रेंड, आगे हम और चलते हैं दोस्तों। ये यहाँ से भी दोस्तों क्वेश्चन आता है कि हमारा जो है नेशनल सिंबल है वो कब अपनाया गया, और जो नेशनल एंथम है वो कब अपनाया गया। ठीक है फ्रेंड्स, और साथ ही साथ दोस्तों एक और आता है कि जो नेशनल फ्लैग है वो कब अपनाया गया, तो इसकी डेट जो है आपको मालूम होनी चाहिए, ये इसके संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड, आपको याद क्या करना है मेनली, देखिए आपको मेनली याद ये करना है राष्ट्रीय ध्वज वाला यानी नेशनल फ्लैग कब अपनाया गया है, ये 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया। फिर दोस्तों रह जाते हैं जैसे नेशनल जो प्रतीक है वो और राष्ट्रीय गीत। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये जब से हमारा संविधान पूर्ण रूप से लागू हुआ 26 जनवरी 1950, तभी से ये तभी जो है ये अपनाए गए। और फिर बचता है राष्ट्रगान, तो राष्ट्रगान दोस्तों उससे दो दिन पहले जो रा-, राष्ट्रीय प्रतीक और राष्ट्रीय गीत जब अपनाए गए उससे दो दिन पहले यानी 24 जनवरी 1950 को ये अपनाए गए थे। तो आपको जो है राष्ट्रीय ध्वज का जो है अच्छे से याद रखना, क्योंकि इसकी डेट जो है सबसे अलग है। ये 22 जुलाई 1947 है, लेकिन राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय प्रतीक इनकी तो जब से हमारा संविधान पूर्ण रूप से लागू हुआ है तभी है, और राष्ट्रगान की दो दिन पहले है। तो फ्रेंड्स I hope आपको इस वीडियो से कुछ मदद होगी।